नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल current affairs adda में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 1 सितंबर से 15 सितंबर तक के सभी प्रतियोगी परीक्षा उपयोगी samsamyik ghatnaye के बारे में बताएंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला शीर्षक है खेल जगत। नीरज चोपड़ा बने डायमंड लीग विजेता। Olympic champion javelin thrower Neeraj Chopra ने इतिहास रचते हुए डायमंड लीग खिताब जीता। नीरज यह खिताब जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बन गए हैं। स्विट्जरलैंड में खेले गए फाइनल के अपने पहले ही प्रयास में उन्होंने अट्ठासी दशमलव चार चार मीटर की दूरी तक भाला फेंका, जो उनका सबसे बेस्ट थ्रो रहा। भारतीय महिला पहलवान विनेश फोगाट ने सर्बिया के बेलग्रेड में आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक जीता तथा विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में दो बार पदक जीतने वाली पहली भारतीय भी बन गई। स्पेन के 19 वर्षीय कार्लोस अल्कारेज गार्सिया ने यूएस ओपन टेनिस के पुरुष एकल का खिताब जीत लिया। उन्होंने फाइनल में नॉर्वे के कैस्पर रूड को शिकस्त दी। इसके साथ ही अल्कारेज ने अपने करियर का पहला ग्रैंड स्लैम भी जीत लिया। अल्कारेज बत्तीस साल बाद यूएस ओपन चैंपियन बनने वाले सबसे युवा खिलाड़ी भी बन गए। अल्टीमेट खो खो लीग के पहले सीजन का खिताब ओडिशा जगरनाथ की टीम ने जीता। फाइनल में ओडिशा ने तेलुगु योद्धाज को हराया। चैंपियन टीम को एक करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि व दूसरे स्थान पर रही तेलुगु योद्धास टीम को 50 लाख रुपए मिले। खो खो के खेल में प्रति टीम नौ खिलाड़ी होते हैं। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 होगा भारत में। फीफा का अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 सातवां संस्करण पहली बार भारत में होगा। इसके मैच देश के तीन शहरों भुवनेश्वर, ओडिशा, नवी मुंबई, महाराष्ट्र व मडगांव, गोवा में होंगे। भारत सहित 16 टीमें इसमें भाग लेंगी। इसके मैच पहले 2020 में होने वाले थे, पर कोविड 19 के कारण नहीं हो सके। राष्ट्रीय खेल 2022 होंगे गुजरात में। गुजरात के छह शहरों में सितंबर से अक्टूबर में होने वाले छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के मस्कट शुभंकर का अनावरण गृहमंत्री अमित शाह ने किया। मस्कट के साथ ही खेलों का एंथम भी लॉन्च किया गया। राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर शेर होगा। खेलों का एंथम थीम जुड़ेगा इंडिया जीतेगा इंडिया रखा गया है, जिसे गायक सुखविंदर सिंह ने गाया है।
सेरेना विलियम्स ने लिया संन्यास। तेईस बार की ग्रैंड स्लेम विजेता अमेरिका की सेरेना विलियम्स अपने करियर के अंतिम टूर्नामेंट यूएस ओपन टेनिस में खेलते हुए संन्यास की घोषणा की। सुरेश रैना ने लिया संन्यास। पूर्व भारतीय बल्लेबाज सुरेश रैना ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की। रॉबिन उथप्पा ने लिया संन्यास। टीम इंडिया के बल्लेबाज रॉबिन उथप्पा ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से रिटायर होने का फैसला किया है। हमारा अगला शीर्षक है नियुक्तियाँ। पूर्व भारतीय गोलकीपर कल्याण चौबे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ एआईएफएफ के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। भारत के पूर्व फुटबॉल कप्तान बाईचुंग भूटिया को चुनाव में हराकर महासंघ के पिचासी साल के इतिहास में पहली बार किसी पूर्व खिलाड़ी को अध्यक्ष चुना गया है। सुएला ब्रेवरमैन होगी ब्रिटिश गृह मंत्री। ब्रिटेन की नई प्रधानमंत्री लिज ट्रस ने भारतीय मूल की सुएला को गृह मंत्री नामित किया है। सुएला ब्रेवरमैन इस पद पर भारतवंशी प्रीति पटेल की जगह लेंगी। अरुण सुब्रमण्यम होंगे न्यूयॉर्क जज। अमरीकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने भारतीय मूल के अमरीकी वकील अरुण सुब्रमण्यम को न्यूयॉर्क का जिला जज नामित किया है। सीनेट की मंजूरी के बाद वे न्यूयॉर्क डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के न्यायाधीश बनने वाले पहले दक्षिण एशियाई होंगे। लक्ष्मण नरसिम्हन बने स्टारबक्स के मुख्य कार्यकारी अधिकारी। अमेरिका की बहुराष्ट्रीय कॉफी कंपनी स्टारबक्स ने भारतीय मूल के लक्ष्मण नरसिम्हन को अपना नया सीईओ नियुक्त किया है। लीज ट्रस होगी ब्रिटिश प्रधानमंत्री। ब्रिटिश प्रधानमंत्री चुनाव में लिज ट्रस ने भारतवंशी ऋषि सुनक को हरा दिया है। वह बोरिस जॉनसन की जगह लेंगी। किंग्स चार्ल्स बने ब्रिटेन सम्राट। ब्रिटेन के नए सम्राट बनाए गए किंग चार्ल्स तृतीय। पूर्व महारानी एलिजाबेथ द्वितीय जिनका निधन हाल ही में हुआ है, ये उनके पुत्र है। राष्ट्र से संबंधित घटनाएं। भारत ब्रिटेन को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था में शामिल हो गया है। ब्रिटेन अब छठे स्थान पर है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार 2021 के अंत में भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन गया। यह रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के आंकड़ों और अमेरिकी डॉलर के कैलकुलेशन पर आधारित है।
भारत एक वर्ष के लिए बना जी ट्वेंटी समूह का अध्यक्ष। भारत जी ट्वेंटी समूह की अपनी अध्यक्षता में 2023 के 9 और 10 सितंबर को होने वाले वार्षिक शिखर सम्मेलन समेत इस प्रभावशाली समूह की 200 से अधिक बैठकों की मेजबानी करेगा। भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक एक साल के लिए जी ट्वेंटी के अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी संभालेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत को कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड से नौसेना में शामिल किया। आईएनएस विक्रमादित्य के बाद यह भारत का दूसरा विमानवाहक पोत है। डीआरडीओ ने इसे तैयार किया है। लागू हुआ नौसेना का नया ध्वज। प्रधानमंत्री ने नौसेना के नए ध्वज का अनावरण किया। उन्होंने छत्रपति शिवाजी को नौसेना का जनक बताते हुए नया ध्वज नौसेना को समर्पित किया। इससे पूर्व अंग्रेजी काल का लाल क्रॉस हटा दिया गया है। राजपथ अब होगा कर्तव्य पथ। केंद्र सरकार ने राजपथ, सेंट्रल विस्टा लॉन का नाम बदलने का फैसला किया है। अब इसे कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा। नेताजी स्टैच्यू से राष्ट्रपति भवन तक का मार्ग कर्तव्य पथ कहलाया जाएगा। युद्धपोत तारागिरी का हुआ जलावरण। दुश्मन को चकमा देने वाली तकनीक से लैस युद्धपोत स्टील्थ फ्रिगेट तारागिरी का अरब सागर मुंबई में जलावतरण हुआ। आत्मनिर्भर भारत के तहत तारागिरी को मझगांव डॉक एमडीएल में बनाया गया है। इसमें 75 प्रतिशत घरेलू कलपुर्जों का इस्तेमाल किया गया है। यह अत्याधुनिक हथियारों, मिसाइलों, सेंसर व उन्नत सूचना प्रणाली से लैस होगा। यह नीलगिरी क्लास का युद्धपोत है। भारत जापान नौसैनिक अभ्यास जिमेक्स 22। भारत ने जापान के साथ बंगाल की खाड़ी में नौसैनिक अभ्यास किया। Japan India maritime exercise JIMEX 2022 का छठा संस्करण भारतीय नौसेना की मेजबानी में शुरू किया गया। गर्भाशय कैंसर का पहला स्वदेशी टीका हुआ लॉन्च। गर्भाशय कैंसर के खिलाफ सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और बायोटेक्नोलॉजी विभाग ने 1 सितंबर को पहला स्वदेशी टीका लॉन्च किया। क्वाड्रिवेलेंट ह्यूमन पेपिलोमा वायरस नामक वैक्सीन पहले 9 से 14 वर्ष की लड़कियों को लगाई जाएगी। शिक्षक दिवस पर प्रधानमंत्री ने देशभर में 14,500 पीएम श्री स्कूलों को अपग्रेड व विकसित करने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि ये मॉडल स्कूल होंगे जो नई शिक्षा नीति को आगे ले जाएँगे।
ई समाधान पोर्टल हुआ शुरू। छात्रों की सभी तरह की समस्याओं को ऑनलाइन जानने व मार्गदर्शन करने हेतु यूजीसी ने लॉन्च किया ई समाधान पोर्टल। 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के दिन इसे लॉन्च किया गया। भारत के कई राज्य लंपी वायरस से प्रभावित। उत्तर भारत के कुछ राज्य गाय को होने वाली वायरस या विषाणु जनित चमड़ी रोग लंपी वायरस से प्रभावित है। यह गायों से गायों में फैलने वाला रोग है, पर यह रोग गायों से अन्य किसी पशु या मानवों में नहीं फैलता। केंद्र सरकार की सभी महिला कर्मचारियों को प्रसव के बाद नवजात शिशु की मृत्यु होने पर साठ दिन का विशेष मातृत्व अवकाश दिया जाएगा। कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग डीओपीटी ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। हमारा अगला शीर्षक है अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं। चीनूक हेलीकॉप्टर। अमेरिकी सेना ने सभी चीनूक हेलीकॉप्टर्स पर रोक लगा दी है। फिलहाल सेना के किसी भी ऑपरेशन या ट्रेनिंग में इन हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल नहीं होगा। अमरीकी सेना ने हेलीकॉप्टर्स के इंजन में आग लगने की घटनाओं के कारण ये फैसला लिया है। सत्तर से ज़्यादा चीनूक हेलीकॉप्टर्स में दिक्कत होने का संदेह है। अमेरिकी कंपनी बोइंग ने 2020 में भारतीय वायुसेना को 15 चीनूक हेलीकॉप्टर्स की डिलीवरी पूरी की थी। ये हेलीकॉप्टर वर्तमान में लद्दाख और सियाचिन ग्लेशियरों जैसे संवेदनशील इलाकों में तैनात हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका के साथ हुए समझौते के तहत उसे 2.9 अरब डॉलर का कर्ज देने पर सहमत हुआ है। यह कर्ज उसे 48 महीने की अवधि के दौरान दिए जाएंगे। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा को मिला एमी अवार्ड। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा को Netflix documentary series Our Great National Parks के लिए आउटस्टैंडिंग नैरेटर का एमी अवार्ड मिला है। एमी अवार्ड टेलीविजन शो और मनोरंजन से जुड़ा हुआ है, वहीं ग्रैमी संगीत के लिए दिया जाता है। शेख हसीना का भारत दौरा। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना चार दिवसीय भारत दौरे पर रही। दोनों देशों के बीच कुशियारा नदी जल बंटवारे सहित कुल सात समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। निधन। साइरस मिस्त्री। टाटा सन्स के पूर्व चेयरमैन साइरस मिस्त्री का सड़क हादसे में निधन हो गया। साइरस मिस्त्री 2012 से 2016 तक रहे थे टाटा ग्रुप के चेयरमैन।
शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती, शारदा पीठ, द्वारका और ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती का मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर में निधन हो गया। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय, ब्रिटिश महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का छियानवे वर्ष की उम्र में स्कॉटलैंड में निधन हो गया। भारत में भी एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया। रिकॉर्ड सत्तर सालों से थी महारानी। मिखाइल गोर्बाचेव, पूर्व सोवियत संघ राष्ट्रपति। पूर्व सोवियत संघ रूस के आखिरी राष्ट्रपति और शीत युद्ध खत्म करने में अहम भूमिका निभाने वाले मिखाइल गोर्बाचेव इक्यानवे वर्ष का निधन हो गया। ये लोकतांत्रिक सिद्धांतों की तर्ज पर कम्युनिस्ट शासन में सुधार करना चाहते थे। उन्हें अमेरिका के साथ परमाणु निरस्त्रीकरण समझौते के लिए जाना जाता है। इन्हें 1990 में नोबेल शांति पुरस्कार मिला था। हमारा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक जरूर करें ताकि आगे भी हम ऐसे वीडियो लाते रहे।